हेलो एवरीवन, स्वागत आप सभी का Toppers Prime Channel में। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे जिलेवार Haryana gk. इससे पहले भी जो है हमने दो जिलों के बारे में पढ़ा था, सोनीपत और अंबाला के बारे में। इस वीडियो में हम देखेंगे हिसार के बारे में, ठीक है। हिसार का इतिहास देखेंगे और इसके अलावा जो भी पर्यटक स्थल है आ, वो सारी चीज़ें जो हम इसमें देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले जो बच्चे हरियाणा एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, अगर वो मॉक टेस्ट खरीदना चाहते हैं तो Pariksha app से खरीद सकते हैं। और ये ये सभी जो मॉक टेस्ट होंगे ये न्यू सिलेबस पर बेस्ड है, मीन्स एनसीईआरटी सिलेबस जो पूछा जा रहा है एग्जाम में उस पर बेस्ड है। एक मॉक टेस्ट जो आपको फ्री मिलेगा, ठीक है, तो वो देकर देखिए, अगर सही लगता है तो ही आप जो है इसे खरीदिए। अगर आप खरीदना चाहें तो आप हमारा TOPPERS40 कोड जो है यूज़ कर सकते हैं। अगर आप इस कोड को यूज़ करेंगे तो आपको 40% का ऑफ भी मिलेगा। तो देखिए, सबसे पहले हम जिले के बारे में पढ़ते हैं, हिसार का इतिहास पढ़ते हैं। देखिए, हिसार नगर को इस बात का गर्व है कि यहाँ प्राचीन काल से शौर्य, राष्ट्रीय प्रेम, बलिदान व देश पर मर मिटने की उच्च परंपराएं रही हैं। खाद्यान्न क्षेत्र से लेकर रण क्षेत्र तक अपने पराक्रम और शौर्य के अनेक कीर्तिमान जो है इन्होंने स्थापित किए हैं। फिरोज शाह तुगलक ने सन 1354 में हिसार नगर की स्थापना की। तो एक क्वेश्चन तो ये पूछा जाता है कि हिसार की स्थापना एक तो किसने की थी और कब हुई थी हिसार नगर की। तो 1354 में हुई थी। किसने की थी? फिरोज शाह तुगलक ने की थी। उसने इस नए नगर हिसार फिरोजा को महलों, मस्जिदों, बगीचों, नहरों और अन्य इमारतों से सजाया था। तो इसने उस नगर का नाम रखा था हिसार फिरोजा, ठीक है। हिसार क्या है? एक फारसी शब्द है जिसका अर्थ होता है किला या घेरा। 1354 में दिल्ली के सुल्तान फिरोजा ने यहाँ जिस किले का निर्माण कार्य शुरू किया उसका नाम था हिसारे फिरोजा, यानी फिरोज का हिसार। अब समय की यात्रा में केवल क्या रह गया है? हिसार रह गया है। हिसार का नाम आज देश के प्रमुख शहरों में शुमार हो चुका है। हिसार भारत के राष्ट्रीय राजमार्ग नंबर 9 पर दिल्ली से 164 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। तो ये दूरी वाला क्वेश्चन भी पूछा जाता है, तो ये पूछ सकते हैं कि हिसार राष्ट्रीय राजधानी जो है दिल्ली, इससे कितनी दूरी पर है, ठीक है, तो 164 किलोमीटर की दूरी पर है। ये ऐसे क्वेश्चन जो थे clerk में भी देखने को मिले, इससे पहले भी जो है इस तरीके के क्वेश्चन जो है पूछे गए हैं, ठीक है। तो याद रखिए हिसार दिल्ली से 164 किलोमीटर दूर है। हिसार जिले में अग्रोहा, राखीगढ़ी, बनावली, कुनाल और भिरडाना, यहाँ से जो है मानव सभ्यता के अवशेष मिले थे। अब बनावली, कुनाल और भिरडाना ये तीनों जो है ये फतेहाबाद जिले में आते हैं, क्योंकि हिसार से फतेहाबाद जिला अलग हो गया है। हिसार जिले में बचे हैं अग्रोहा और राखीगढ़ी, ठीक है। खुदाई के दौरान जो है यहाँ पे पहली बार मानव सभ्यता के अवशेष मिले हैं, जिनके अध्ययन से प्री हड़प्पन सेटलमेंट और प्रागैतिहासिक काल के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। हिसार किले में स्थापित, हिसार किले में जो स्थापित है सम्राट अशोक के शासनकाल के समय का स्तंभ वास्तव में अग्रोहा से लाकर यहाँ पर स्थापित किया गया। तो हिसार किले में जो अशोक के शासनकाल का स्तंभ है वो कहाँ से लाया गया था? वास्तव में अग्रोहा से लाया गया था। कब? 234 एडी में, ठीक है। देखिए आगे, हिसार फिरोजा की नींव से पहले यहाँ पर दो गांव थे, बड़ा लारस और छोटा लारस। बड़े लारस में 50 खरक थी, यानी कि चारागाह थी, और छोटे लारस में 40 खरक थी। बड़े लारस के नजदीक का क्षेत्र जो था ये फिरोज शाह को पसंद आया, जहां उसने किले का निर्माण अपनी देखरेख में करवाया। इसके निर्माण में 2 से 2.5 साल लगे थे। इस क्षेत्र में शेर, चीते और दूसरे जंगली पशुओं की भरमार थी तथा यह भारत की एक सर्वोत्तम शिकारगाह थी। इसके अलावा यहाँ पर बत्तख खाना और कई बाग व बगीचे हुआ करते थे। सुल्तान फिरोज शाह तुगलक को हिसार से इतना लगाव था कि वह इसे इस्लामिक धार्मिक शहर बनाना चाहता था, ठीक है। तो ये तो हो गई इसका पूरा इतिहास, ठीक। आगे देखिए, और ये सारा इतिहास जो इन्होंने अपनी जो ऑफिशियल साइट है हिसार की जिले की, उस पर दिया हुआ है, ठीक है। हरियाणा गवर्नमेंट की जो भी ऑफिशियल, ये सारा सब कुछ ऑफिशियल है, मैंने वहीं से लिया है, ठीक। आगे देखिए, भौगोलिक स्थिति के अनुसार हिसार दक्षिण पश्चिम मानसून क्षेत्र में स्थित है और उसी जलवायु के अनुसार यहाँ ज्यादातर मौसम गर्म और सूखा रहता है हिसार में। सामान्यतः हिसार में चा, को चार ऋतुओं में बांट सकते हैं, गर्मी, वर्षा, वर्षा उपरांत और सर्दी। गर्मी रहती है वहां पर मार्च से मई, वर्षा जून से सितंबर, वर्षा उपरांत अक्टूबर से नवंबर और सर्दी दिसंबर से फरवरी तक। यहाँ दक्षिण पश्चिम मानसून का मौसम जून के अंतिम सप्ताह से सितंबर तक मध्य रहता है। यहाँ का मौसम अक्टूबर माह से आगामी जून तक लगभग सूखा ही रहता है। कभी-कभी जो है पश्चिमी विक्षोभ के कारण, बिजली के कारण कड़कने के साथ साथ यहाँ पे बारिश भी होती है। तो बारिश क्यों, किसके कारण होती है? पश्चिमी विक्षोभ के कारण, ठीक है। और जून से सितंबर के महीने में कुछ बारिश का 75% से 80% तक जो है इसमें बारिश होती है। फिर आता है कि पहुंचे कैसे हिसार, या फिर किस अक्षांश और देशांतर पर स्थित है। तो देखिए हिसार जो है समुद्र तल से 212 मीटर ऊंचाई पर है। तो ये मत सोचिएगा कि इस तरीके का क्वेश्चन तो पूछा ही नहीं जाएगा। clerk के पेपर में जो आपको नए क्वेश्चन दिखे होंगे, ठीक है, जो भी आपको नया क्वेश्चन लगा होगा वो सारी चीजें जो है इनकी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं, ठीक है। जो भी नया क्वेश्चन हमें देखने को मिला उसमें वो सारी चीजें इन्होंने अपनी वेबसाइट पर दी गई हैं, ठीक है। तो हम उसे नया नहीं कह सकते हैं क्योंकि वहां पर सब कुछ अवेलेबल है। तो वहां से जो जो चीजें इंपॉर्टेंट थी, जो पूछी जा सकती थी, वो सारी जो है मैंने ली है, ताकि एक भी क्वेश्चन जो है वहां से छूटे ना अगर पूछा जाए तो, ठीक है। तो वो पूछ सकते हैं कि किस अक्षांश कितने देशांतर पर है, ठीक है। तो देखिए हिसार जो है ये समुद्र तल से 212 मीटर ऊंचाई पर है और अक्षांश 2917 नॉर्थ से लेकर और 7572 ईस्ट पर है, ठीक। आकाश मार्ग से बात करें तो इंदिरा गांधी हवाई अड्डे से और दिल्ली से घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय उड़ानें जो भी हैं उपलब्ध हैं यहाँ के लिए। बस की अगर बात करें तो हिसार लगभग 170 किलोमीटर, तो ऊपर हमने पढ़ा था 164, तो याद रखिए 164 और 170 के बीच में जो भी मिलेगा ऑप्शन में उतना जो है दिल्ली से दूर है, ठीक है। नई दिल्ली में अंतर्रा-, अंतर्राज्यीय बस टर्मिनल ISBT से हर 15 मिनट में हरियाणा के लिए बस उपलब्ध है बहादुरगढ़ रोहतक के माध्यम से। ओके, हिसार रेलवे के मानचित्र पर दिल्ली नई दिल्ली रेलवे स्टेशन से रोहतक भिवानी के माध्यम से होते हुए बाद में पंजाब के कुछ शहरों तक जाता है। प्रशासनिक सेटअप की अगर बात करें तो वर्तमान में हिसार जिले में छह तहसील और तीन उप तहसील है। तहसील है हिसार, हांसी, नारनौंद, बरवाड़ा बास और आदमपुर और बालसमंद, उकलाना और खेरी जालब जो है ये उप, उप तहसील हैं, ठीक है। बालसमंद, उकलाना और खेरी जालब ये क्या है, उप तहसील है, तीन उप तहसील हो गई। और तहसील की बात करें तो हिसार, हांसी, नारनौंद, बरवाड़ा बास और आदमपुर, ठीक है। हिसार मंडल आयुक्त का एक डिविजनल मुख्यालय और पुलिस रेंज का मुख्यालय भी है। यहाँ बीएसएफ के एक बटालियन का मुख्यालय, तृतीय बटालियन हरियाणा सशस्त्र पुलिस और कमांडो फोर्स है। सभी विभागों को एक छत के नीचे लाने के लिए जिला प्रशासनिक परिसर की पांच मंजिला इमारत है, जिसे लघु सचिवालय के नाम से भी जाना जाता है। यह लघु सचिवालय न्यायिक परिसर को जोड़ता है। यह प्रशासनिक और न्यायपालिका परिसर हरियाणा में सबसे बड़ा है, ठीक है। तो हरियाणा में अगर पूछा जाए प्रशासनिक और न्यायपालिका परिसर कौन सा है तो लघु सचिवालय। बात करते हैं रुचि के स्थान जो हिसार में है, ठीक है, पर्यटक स्थल जो भी हैं। तो देखिए अग्रोहा धाम की बात करते हैं सबसे पहले। ऐसी मान्यता है कि अग्रोहा किसी समय महाराजा अग्रसेन के राज्य की राजधानी थी। तो ये आता है महाराजा अग्रसेन के राज्य की राजधानी कौन सी थी, अग्रोहा, पूछा भी गया था clerk में, ठीक है। यह नगर जो था अत्यंत सुसमृद्ध और संपन्न था, लेकिन कालांतर में यह विदेशी आक्रमणों से नष्ट हो गया। परंतु आज अग्रोहा धाम एक धार्मिक एवं दर्शनीय स्थल के रूप में विकसित हो चुका है। इसकी देखरेख और विकास कौन करता है, अग्रोहा ट्रस्ट के द्वारा की जाती है। यही छोटे छोटे क्वेश्चन जो है पूछे जाते हैं। अग्रोहा धाम में महाराजा अग्रसेन, कुलदेवी महालक्ष्मी, शक्तिशिला माता मंदिर, माँ वैष्णो देवी मंदिर, वीणा वंदिनी सरस्वती मंदिर, हनुमान मंदिर, नब्बे फुट ऊंची भगवान मारुति की प्रतिमा, महाराज अग्रसेन का प्राचीन मंदिर, भैरव बाबा का मंदिर, बाबा अमरनाथ की गुफा, हिमानी शिवलिंग, तिरुपति की भव्य मूर्ति और शक्ति सरोवर जो है ये दर्शनीय स्थल है अग्रोहा में, ठीक है, अग्रोहा धाम में। यहाँ मनोरंजन के लिए नौका विहार और बच्चों के लिए जो है बाल क्रीड़ा और झूले भी हैं। यहाँ श्रद्धालु जो है अपने बच्चों का मुंडन संस्कार कराने आते हैं। भाद्रपद अमावस्या को यहाँ पर बड़ा मेला लगता है। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि भाद्रपद अमावस्या को मेला कहाँ पर लगता है, या फिर ये पूछ सकते हैं अग्रोहा धाम में मेला कब लगता है, तो भाद्रपद अमावस्या को लगता है। अग्रवाल समाज इसे अपना पांचवा धाम मानता है, ये एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अग्रवाल समाज किसे अपना पांचवा धाम मानता है, तो अग्रोहा धाम को, ठीक है।
तो ये पूछा जा सकता है। फिर बात आती है महत्वपूर्ण संस्थाएं। सबसे पहले हम बात करेंगे लघु सचिवालय की। लघु सचिवालय कहाँ पर स्थित है? तो ये है हिसार राजगढ़ मार्ग पर। आधुनिक एवं भव्य चार मंजिला लघु सचिवालय भवन का निर्माण कब हुआ? तो ये 1978 में किया गया। ठीक है, तो ये कहाँ पर स्थित है? हिसार राजमार्ग राजगढ़ मार्ग पर। निर्माण कब हुआ लघु सचिवालय का? 1978 में। और उन्नीस सौ उनासी से उपायुक्त, पुलिस अधीक्षक, अतिरिक्त उपायुक्त सहित जिले के प्रमुख विभाग जो है यहाँ पर स्थापित हो। तो हिसार के जितने भी प्रमुख विभाग हैं वो कहाँ पर स्थापित है? लघु सचिवालय में, जिसकी स्थापना 1978 में हुई थी। ठीक है, फिर बात आती है केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान। इसकी आ, ये बार बार पूछा जाता है केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान है कहाँ पर? तो हिसार में है। स्थापना कब हुई? ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1 फरवरी 1985 को इसकी स्थापना की गई थी। किस चीज के लिए है ये? तो ये संस्थान जो है भैंसों के सुधार के लिए जीव कोशिका संरक्षण, संतुलित आहार, चारा क्षेत्र का विकास, प्रजनन योग्यताओं में बढ़ोतरी, दूध, मांस तथा खाल के स्वास्थ्य प्रबंधन आदि पहलुओं पर अनुसंधान करता है। ठीक है, नेक्स्ट है उत्तरी प्रादेशिक फार्म मशीनरी प्रशिक्षण एवं जांच संस्थान। तो ये क्या देखिए, यह केंद्र जो है, ये केंद्र जो है ये सन उन्नीस सौ तिरसठ में एक प्रशिक्षण संस्थान के रूप में शुरू हुआ था। तो कब शुरू हुआ? उन्नीस सौ तिरसठ में। कहाँ पर है? हिसार में है। उत्तरी क्षेत्रीय प्रशिक्षण संबंधी आवश्यकताओं को पूरा करने के अलावा संस्थान में डीजल, पेट्रोल और मिट्टी के तेल से चलने वाले छोटे इंजन, सिंचाई के पंप और पौधा रक्षण यंत्रों की प्रमाणक भिन्न योजनाओं के अंतर्गत भारतीय मानक संस्थान द्वारा प्रमाणित जांच प्रयोगशाला भी जो है यहाँ पर स्थापित है। ठीक है, तो मशीनरी प्रशिक्षण और जांच संस्थान कहाँ पर है? हिसार में है, स्थापित हुआ उन्नीस सौ तिरसठ में। नेक्स्ट है हरियाणा अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र, ये भी पूछ सकते हैं ये कहाँ पर है। तो देखिए हरसेक के नाम से प्रख्यात चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय के प्रांगण में 26 फरवरी 1986 को स्थापित यह केंद्र विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग हरियाणा की एक स्वायत्त संस्थान है। तो देखिए कहाँ पर है ये, ये पूछ सकते हैं ना कि किस विश्वविद्यालय में है, तो ये है चौधरी हरण चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय, हरसेक हरसेक कहा जाता है जिस यूनिवर्सिटी को, वहां पर है। कब सेटअप हुई थी? 1986 में, 26 फरवरी। इसका उद्देश्य क्या है? अंतरिक्ष तकनीकी, भू सूचना प्रणाली तथा ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम आदि आधुनिक तकनीकों के माध्यम से राज्य के प्राकृतिक संसाधन, पर्यावरण तथा ढांचागत सुविधाओं के सर्वेक्षण तथा प्रबंधन में सहायता करना। मेन जो इसमें याद करने का वो तो एक तो सेटअप कब हुई और ये किस विश्वविद्यालय में है, तो ये है हरियाणा अंतरिक्ष अनुप्रयोग केंद्र कहाँ पर है। ठीक है, फिर बात आती है Indo Australian livestock farm. इसकी स्थापना जो हुई थी वो हुई थी चौहत्तर पिचहत्तर में। किसके सहयोग से की गई? ऑस्ट्रेलिया सरकार के सहयोग से की गई थी। यहाँ पर सैकड़ों पशु प्रमुखतः जर्सी, फेशियन और क्रॉस नस्ल के हैं। तो पूछ सकते हैं ना कि आ, Indo Australian livestock farm जो है वहां पर पशु किस नस्ल के हैं, तो जर्सी, फेशियन और क्रॉस नस्ल के हैं। ये फार्म जो है 500 एकड़ भूमि पर स्थित है तथा हिसार से 7 किलोमीटर की दूरी पर हिसार बरवाड़ा सड़क पर स्थित है। तो एक एक चीज आपको याद रखनी है।
ठीक है, चलिए एक सेटअप को हुआ था उन्नीस सौ चौहत्तर पिचहत्तर में ऑस्ट्रेलिया सरकार के सहयोग से स्थापना की गई। नेक्स्ट है विज्ञान, प्रौद्योगिकी, कृषि व चिकित्सा शिक्षा। हिसार शिक्षा के क्षेत्र में अग्रणी भूमिका निभा रहा है। यहाँ स्थापित तीन विश्वविद्यालय एवं एक मेडिकल कॉलेज प्रदेश व पड़ोसी राज्यों से आने वाले छात्र छात्राओं को विज्ञान, व्यवसायिक एवं सामयिक शिक्षा की मांग को पूरा कर रहा है। तो तीन विश्वविद्यालय है वहां पर, एक मेडिकल कॉलेज भी है, कहाँ पर? हिसार में। ठीक है, फिर बात आती है चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय। देखिए, पंजाब कृषि विश्वविद्यालय लुधियाना द्वारा हिसार हिसार में स्थापित कैंपस वेटनरी कॉलेज 2 फरवरी 1970 को हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार के रूप में अस्तित्व में आया, जो वर्तमान में चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय हिसार के रूप में विकसित है। तो जो ये यूनिवर्सिटी है चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है, ये कब सेटअप हुई थी? 2 फरवरी 1970 में। ठीक है, आप किसके द्वारा? पंजाब कृषि विश्वविद्यालय लुधियाना द्वारा हिसार में स्थापित वेटनरी कॉलेज। ओके, जिसमें agriculture research centre, home science, basic science, sports and and एवं एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग व कई अन्य कोर्स की शिक्षा जो है यहाँ पर दी जाती है। इस विश्वविद्यालय की संरचना में प्रथम कुलपति ए एल फ्लेचर आईसीएस का बहुत बड़ा योगदान रहा है। ठीक है, तो संरचना में योगदान पूछ सकते हैं तो फ्लेचर का योगदान रहा है। यह विश्वविद्यालय कृषि शिक्षा शोध एवं उत्तम तरीके के बीज विकसित करने एवं उसके उत्पादन में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट जो यूनिवर्सिटी है वो है गुरु जम्बेश्वर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय। गुरु जम्बेश्वर विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय हिसार की स्थापना कब हुई? एक क्वेश्चन तो यही, 20 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे को इसकी स्थापना की गई थी। इस विश्वविद्यालय में विज्ञान प्रौद्योगिकी से संबंधित स्नातक एवं स्नातकोत्तर तथा शोध के विविध पाठ्यक्रम जो है संचालित है। शैक्षणिक विकास के क्रम में इस विश्वविद्यालय को Manitoba VV, Maryland VV, George Washington VV, TCG life sciences, Kolkata, BARC Mumbai, ICI New Delhi, एडिसिल नोएडा आदि के साथ एमओयू अनु, अनुबंध है। हाल ही में इस विश्वविद्यालय में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के प्रेक्षागृह का भी निर्माण किया गया है। देश के विश्वविद्यालयों में विश्वविद्यालय अनुदान आयोग द्वारा इसे ए ग्रेड प्रदान किया गया तथा इसे हरित परिसर का भी सम्मान प्राप्त है। किसको? गुरु जम्बेश्वर यूनिवर्सिटी को। ठीक है, नेक्स्ट है लाला लाजपत राय पशु चिकित्सा एवं पशु विज्ञान विश्वविद्यालय। पूछा जाता है, इसकी स्थापना पूछ सकते हैं तो 1 दिसंबर 2010 को हुई थी। ठीक है, पशु चिकित्सा महाविद्यालय का 60 वर्षों का इतिहास गौरवपूर्ण रहा है। हिसार के चौधरी चरण सिंह हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय से जुड़ा यह महाविद्यालय पंजाब के श्री राष्ट्रभक्त लाला लाजपत राय की स्मृति में एक स्वतंत्र विश्वविद्यालय का रूप ले चुका है। शैक्षणिक सुविधाओं के अतिरिक्त पशु चिकित्सालय, प्रयोगशालाएं, शोध हेतु पशुशालाएं बाड़ा जो है यहाँ पर उपलब्ध है। इस विश्वविद्यालय के नए परिसर का निर्माण 300 एकड़ भूमि खंड पर किया जा रहा है।
ठीक है। उद्योग व नगर विकास, कृषि शिक्षा के क्षेत्र में विकास के साथ साथ हिसार ने औद्योगिक और अन्य क्षेत्र के विकास में भी नए आयाम स्थापित किए। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हिसार में केवल एक बिनौला फैक्ट्री थी। ठीक है, तो ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हिसार में कौन सी फैक्ट्री थी? बिनौला फैक्ट्री। आजादी के बाद अनेक छोटे बड़े उद्योग जो थे वहां पर स्थापित हुए, लेकिन वास्तविक विकास हुआ एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा बनने के बाद, जहां पर हरियाणा टेक्सटाइल मिल की स्थापना हुई, वहीं जिंदल उद्योग ने हिसार को प्रसिद्धि दिलाई। तो हरियाणा टेक्सटाइल मिल कहां पर है? आ, हिसार में है। जिंदल उद्योग ये भी हिसार में। आयरन फर्निश, सरिया, बाल्टी आदि विभिन्न प्रकार के उद्योगों ने शहर के विकास में अहम भूमिका निभाई है। तो जिंदल उद्योग को हिसार को आ, हिसार का उद्योग जगत का नाम दिलाने का श्रेय जाता है। तो हिसार आ, हिसार को क्या कहते हैं? उद्योग जगत। ठीक है, और इसका श्रेय जाता है जिंदल उद्योग को। विद्युत ऊर्जा आपूर्ति हेतु Rajiv Gandhi thermal power plant Khedar भी जो है यहाँ पर स्थापित किया गया। तो ये क्वेश्चन भी पूछा गया था कि Rajiv Gandhi thermal power plant कहाँ पर है, तो खेदड़ में, जो प्रगति के क्षेत्र में मील का पत्थर साबित हो रहा है। विगत कुछ वर्षों के अंतराल में ही शहर में बैंकेट हॉल, बड़े बड़े शोरूम, खूबसूरत पार्क आदि के निर्माण से हिसार के विकास को नई दिशा मिली। हरियाणा विकास प्राधिकरण द्वारा जहां शहर में एक सुंदर टाउन पार्क का निर्माण किया गया है, वहां पर जिंदल ग्रुप द्वारा दो ओपी जिंदल पार्क तथा ज्ञान केंद्र स्थापित किया गया। देखिए ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ओपी जिंदल पार्क पूछ सकते हैं कहां पर है, ओके, क्योंकि पार्क इस बार भी पूछा गया था clerk में, तो ओपी जिंदल पार्क कहां पर है? हिसार में है। ठीक है, और इसे बना कौन रहा है? जिंदल ग्रुप द्वारा जो है बनाया गया है। इसके साथ ही Sun City Mall, Mid Town Grand, Millennium Palace, Sheesh Mahal एवं हिसार बरवाड़ा रोड पर साढ़े छह एकड़ में बने special fun park, kids fun pool, slide, swimming pool, फव्वारे, वातानुकूलित गेम्स का निर्माण शहर के विकास में चार चांद लगा रहा है। तो यहाँ पे पढ़ लीजिए, सन सिटी मॉल हो गया, मिड टाउन ग्रैंड हो गया, मिलेनियम पैलेस, शीश महल, ये कहाँ पर है? हिसार में है सारी चीजें। ठीक, हिसार आज देश के प्रमुख विकसित जिलों में गिना जाता है। हरियाणा राज्य के निर्माण के साथ हिसार का विकास तेजी गति से हुआ। हिसार जिला विभिन्न क्षेत्रों में हरियाणा में अग्रणी है, जहां एक और शहर में उद्योग, शिक्षा, व्यापार, कृषि और रिहायशी क्षेत्र का विकास तीव्र गति से हो रहा, वहीं भारत सरकार द्वारा इसे काउंटर मैग्नेट सिटी का दर्जा मिला हुआ है। ये भी एक इंपॉर्टेंट है, काउंटर मैग्नेट सिटी का दर्जा भारत सरकार ने किसे दिया है? हिसार को। शहर के चतुर्दिक विकास की तीव्र गति को देखते हुए अनुमान है कि दो हज़ार इक्कीस तक जहां शहर की आबादी तीन गुना बढ़कर लगभग दस लाख हो जाएगी, वहीं साढ़े तीन हजार हेक्टेयर में बसा यह शहर ढाई गुना फैलकर साढ़े हजार आठ हजार हेक्टेयर से भी ज्यादा हो जाएगा। नगर के फैलाव में इक्कीस नए सेक्टर और जुड़ जाएंगे। वर्तमान में नगर की अनुमानित संख्या सवा तीन लाख है और पूरा शहर जो है ये छह सौ अस्सी हेक्टेयर में बसा हुआ है। हरियाणा शहरी विकास प्राधिकरण, हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी, नगर सुधार मंडल और अन्य योजनाओं में अब तक इसका एक हजार हेक्टेयर से भी ज्यादा विस्तार हो चुका है। दो हजार इक्कीस तक इसमें कई गुना बढ़ोतरी हो जाएगी।
हिसार के विकास प्रारूप में कई रिहायशी औद्योगिक सेक्टर बनेंगे। परिवहन के क्षेत्र में 2021 तक नगर में नई सड़कों का निर्माण एवं विकास होगा। हर सड़क दोनों तरफ से आ, हरी पट्टी बनेगी। पानी की बढ़ती जरूरत के अनुसार 2021 तक अनुमानित बढ़ती जनसंख्या को देखते जलघर जो है बनाए जाएंगे। ओके, तो मतलब अलग अलग चीजें जो है आगे खोली जाएंगी, चिड़ियाघर, झील, गोल्फ, ये सारी चीजें इसमें शामिल हैं। ठीक है, हरियाणा को सॉरी हिसार को विकसित करने के लिए। फिर बात आती है संस्कृति और विरासत की। सबसे पहले हम बात करते हैं गुजरी महल की। तो बार बार क्वेश्चन आता है गुजरी महल कहाँ पर है, तो गुजरी महल है हिसार में। ओके, देखिए बस स्टैंड के पास बने ओपी जिंदल पार्क के सामने स्थित गुजरी महल, जो किस नाम से भी जानी जाती है, बारादरी के नाम से भी जाना जाती है। तो ये नाम जो है पूछ सकते हैं कि गुजरी महल को किस नाम से जाना जाता है। ठीक है, तो बारादरी के नाम से जाना जाता है। ऐसी किंवदंती है कि गुजरी महल सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने अपनी प्रेयसी गुजरी के रहने के लिए बनाया था, जो हिसार की रहने वाली थी। तो ये पूछ सकते हैं कि फिरोज शाह तुगलक ने गुजरी महल क्यों बनाया था, तो ये याद रखिए। महल की बनावट से लगता है कि सुल्तान ने गुजरी की ऐशो आराम का खास ख्याल रखा था। गुजरी महल की चौड़ी मोटी दीवार, संकरा रास्ता तुगलक भवन निर्माण शैली की विशेषता को दर्शाता है। नेक्स्ट है लाट की मस्जिद। लाट की मस्जिद भी कहाँ पर है? हिसार में है। लाट की मस्जिद किले की शान एवं ऐतिहासिक धरोहर है। किले के अंदर फिरोज शाह ने एक मस्जिद का निर्माण करवाया था, जिसे लाट की मस्जिद के नाम से जाना जाता है। यह भी जो है तुगलक भवन निर्माण शैली का एक अद्भुत नमूना है। मस्जिद भवन के साथ एक एल आकार का तालाब और लाट यानी कि स्तंभ है जो अपने आप में अनूठा है। लाट वास्तव में अशोक की लाट बताई जाती है। इसकी वास्तुकला संस्कृत के लिए एक धरती में दबा लाट का भाग इस बात की पुष्टि करते हुए फिरोज शाह ने इसे कहीं से उखाड़ कर यहाँ पर स्थापित करवाया होगा। ठीक है, नेक्स्ट है प्राचीन गुंबद। तो देखिए राजकीय स्नातकोत्तर महाविद्यालय हिसार के प्रांगण एवं पंचायत भवन के पीछे स्थित चौदहवीं शताब्दी के में निर्मित गुंबद शेर बहलोल या दाना शेर के आध्यात्मिक गुरु प्राण पीर बादशाह का है। ठीक है, तो ये छोटी छोटी चीज जो है याद रखिए। प्राचीन गुंबद पूछ सकते हैं किसका है, तो प्राणपीर बादशाह का है। प्राणपीर बादशाह जो है एक महान सूफी फकीर थे और भविष्यवाणी की थी उसने कि गयासुद्दीन तुगलक जो है एक दिन दिल्ली का बादशाह बनेगा। तो ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि किसने जो है ये भविष्यवाणी की थी कि गयासुद्दीन तुगलक एक दिन दिल्ली का बादशाह बनेगा, तो प्राणवीर बादशाह ने की थी। इस तरीके की चीज किसी बुक में अवेलेबल आपको नहीं मिलेंगी। ठीक है, जो भी पढ़ रहे हैं हम, जो इन्होंने अपनी वेबसाइट पे दिया है वो सारी चीजें हम इसमें पढ़ रहे हैं ऑफिशियल पे। ओके, और यहीं से जो है क्वेश्चन आते हैं। बात आती है जहाज कोठी की। ओके, जहाज कोठी का निर्माण करवाया था आयरलैंड के निवासी थे जॉर्ज थॉमस, जिसने सिरसा से रोहतक के तक के क्षेत्र पर अपना शासन स्थापित किया था। जहाज कोठी का निर्माण सत्रह सौ छियानवे में अपनी रिहायश यानी कि रहने के लिए करवाया था। ठीक है, राज्य द्वारा सरकार द्वारा सुरक्षित घोषित यह स्मारक देखने में समुद्री जहाज की तरह प्रतीत होता है। तो ये है इस तरीके से।
प्रारंभ में यह स्मारक जो है जार जॉर्ज कोठी के नाम से जाना जाता था, लेकिन समय गुजरने के साथ जॉर्ज कोठी को जहाज कोठी के नाम से जाना जाने लगा। तो जो ये पूछ सकते हैं जहाज कोठी को पहले किस नाम से जानते थे, तो जॉर्ज कोठी के नाम से जाना जाता था। ओके, अब इस ऐतिहासिक स्मारक में क्षेत्रीय पुरातात्विक संग्रहालय स्थापित है। नेक्स्ट है तुगलक काल का मकबरा। देखिए यह असंरक्षित मकबरा गुरु जम्बेश्वर विश्वविद्यालय में स्थित बड़ा मंडल है। ये कहाँ पर है? जम्बेश्वर विश्वविद्यालय में, जो गुंबद से ढका है। इसका निर्माण जो है ईंटों द्वारा किया गया है। यह हिसार के अन्य मकबरों से भिन्न दिखता है। कौन सा मकबरा? तुगलक काल का मकबरा। इस इमारत के दक्षिण की तरफ दो शिलालेख हैं। ये ऐतिहासिक शिलालेख नक्शी लिपि में दीवारों में चिने गए पत्थरों पर अंकित है। शिलालेख में चार पंक्तियों में फारसी में लिखा गया है कि यह मकबरा तथा बाग में अबा यात्री याजित्रिद के आदेश पर बनाए गए हैं। कब? नौ सौ पिचहत्तर और पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में। दूसरा शिलालेख नक्शी लिपि में दक्षिण प्रवेश की चौखट पर है। शिलालेख की सुंदर लिखावट नींव के पत्थरों की लिखावट से भिन्न और तुगलक काल की प्रतीत होती है। यह असंरक्षित मकबरा गुरु जम्बेश्वर विश्वविद्यालय में स्थित चार मकबरों के समूह में से एक है, जो कि महल के पूर्व में स्थित है। यह इमारत एक वर्गाकार मंडल है। बाहरी तरफ से वर्गाकार यह इमारत एक भारी चबूतरे के माध्यम मध्य में स्थित है। इमारत के दक्षिण में स्थित मकबरों में केवल एक प्रवेश स्थल है तथा दूसरी तरफ दीवारों में भीतरी तथा बाहरी तरफ आले हैं। ओके, मकबरे के बाहरी भाग के मध्य में स्थित आले का खाका तैयार किया गया जिसमें एक दूसरा लंबा मेहराब है। तो ओके, ये सारी चीजें पढ़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि ऐसा कुछ पूछा नहीं जाएगा इसमें। फिर बात आती है श्री दिगंबर जैन मंदिर की। ओके, किस गेट पर स्थित है, या ये पूछ सकते हैं दिगंबर जैन मंदिर कहाँ पर स्थित है, तो ये नागौरी गेट पर स्थित है। निर्माण कब हुआ? 1820 में हुआ। ठीक है, विशेषता क्या है कि इसके निर्माण में किसी व्यक्ति विशेष के नाम का उल्लेख न करके पंचायत का नाम दिया गया है। देखिए ये इसकी एक विशेषता है, ये पूछी जा सकती है। जैन धर्म के लोगों की इस विशेष आस्था है जिसमें आ, मतलब इसमें जो है दिगंबर जैन मंदिर में जैन धर्म के जो लोग हैं उनकी विशेष आस्था है जिसमें अनेक जैन मूर्तियां संग्रहित हैं। ठीक है, तो याद रखिए कब इसका निर्माण करवाया गया था, कहाँ पर ये स्थित है। फिर बात आती है हांसी की। हांसी शहर भारत के प्राचीनतम ऐतिहासिक शहरों में से एक है। मनुष्य की सभ्यता के प्रारंभ से लेकर आधुनिक काल तक के प्रमाण यहाँ पर मौजूद है। कुषाण काल से लेकर राजपूत काल तक हांसी में रहने वालों का जीवन स्तर वैभवपूर्ण में संपन्न था। आप्या व दृषद्वती नदी के संगम पर बसी यह नगरी, देखिए किन किन नदियों के संगम पर हांसी स्थित है, तो आप्या व दृषद्वती नदी के संगम पर बसी है ये। ठीक है, कुषाण काल में मध्य एशिया के देशों तक यहाँ से व्यापार होता था। वैदिक काल से लेकर राजपूत काल तक हांसी हिंदुओं का पवित्र नगर रहा है। मुस्लिम काल में भी हांसी इस्लाम के प्रचार एवं प्रसार का केंद्र बना रहा। सूफी संतों का पवित्र शहर बन जाने के कारण इसे हांसी शरीफ कहा गया। देखिए ये, ये भी एक क्वेश्चन बन रहा है यहाँ पे।
ये पूछ सकते हैं कि हांसी को सूफी संतों का पवित्र शहर बन जाने के कारण क्या नाम दिया गया था, तो हांसी शरीफ नाम दिया गया था। एक प्राचीन कथानक के अनुसार हांसी में श्रेष्ठ तलवारें बनाई जाती थी। देश विदेश में अपनी अस्सी के लिए विख्यात इस स्थान का नाम अस्सीगढ़ था, जो काफी समय से प्रचलित था। ये एक और क्वेश्चन पूछा गया, जहां ये आपको कहीं और देखने को मिलेगा भी नहीं क्वेश्चन। ये clerk में पूछा गया था कि हांसी में जो अस्सीगढ़ का किला है वो और किस नाम से जाना जाता है, उसमें क्वेश्चन था किस नाम से जाना जाता है, तो ये तलवार के लिए फेमस था, तो ये तलवार के किले के नाम से भी जाना जाता है। ओके, तो ये क्वेश्चन भी clerk में पूछा गया था। ओके, उसके बाद आती है यही नाम कालांतर में असी का और फिर हांसी के रूप में जाना गया। भारतीय पुरातत्व विभाग द्वारा हांसी दुर्ग पर किए गए उत्खनन में प्राचीन सभ्यता से अंग्रेजी काल तक के जो प्रमाण खोज निकले हैं वे हांसी ही नहीं हरियाणा के लिए गौरव की बात। आज भी यहाँ पर स्थित स्मारक किले के ऊपर बने भवन, बड़सी दरवाजा, मुस्लिम काल की मस्जिदें व दरगाह, चार कुतुब आदि पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र है। तो बड़सी दरवाजा भी कहाँ पर है? हिसार में। ठीक है, ओके, नेक्स्ट है पृथ्वीराज चौहान का दुर्ग। ओके, पृथ्वीराज चौहान का दुर्ग भी कहां पर है? हिसार में। इसका निर्माण करवाया था दिल्ली के आखिरी हिंदू शासक एवं पृथ्वीराज चौहान के चचेरे चाचा राय पिथौरा द्वारा जो है इसका निर्माण करवाया गया था। ऐसा कहा जाता है कि यह दुर्ग पृथ्वीराज चौहान को भेंट स्वरूप मिला था, जिसे बाद में मोहम्मद गोरी द्वारा ध्वस्त कर दिया गया था। तो पृथ्वीराज दुर्ग को किसके द्वारा ध्वस्त किया गया था? मोहम्मद गोरी के द्वारा। अठारह सौ सत्तावन में ब्रिटिश सेना की यह छावनी और जेल थी। तो ब्रिटिश सेना की छावनी और जेल कौन सी थी? अठारह सौ सत्तावन में पृथ्वीराज चौहान का दुर्ग। ठीक है, हिसार जिले में अठारह सौ सत्तावन की जन क्रांति का बिगुल सर्वप्रथम उनतीस मई को हांसी में ही बजा था। तो देखिए ये एक और क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का बिगुल हिसार में कहां पर बजा था? हांसी में। कब? उनतीस मई को। सन उन्नीस सौ बयासी में इस किले से जैन तीर्थंकरों की सत्तावन अष्ट धातुओं से बनी मूर्ति प्रतिमाएं भी जो थी प्राप्त हुई थी। तो ये भी एक क्वेश्चन बनता है कि जैन तीर्थंकरों की जो है प्रतिमाएं कहाँ से प्राप्त हुई थी? पृथ्वीराज के दुर्ग से। ठीक है, पृथ्वीराज चौहान के दुर्ग से। कब? उन्नीस सौ बयासी में। नेक्स्ट बात आती है बड़सी दरवाजा। यह दरवाजा हांसी का ही नहीं बल्कि हरियाणा की शान है। वह राष्ट्रीय स्तर के स्मारकों में से एक है। दरवाजे के निर्माण में वास्तुकला के साथ ही सौंदर्य कला व तकनीक का बड़ी सूक्ष्मता से ध्यान रखा गया है। कलात्मक रूप देने के लिए इसके अग्रभाग पर दोनों ओर हिंदू स्थापत्य कला के प्रतीक पूर्ण विकसित कमल पुष्प, राजस्थानी मेहराब, सजावटी खिड़कियां और झरोखे भी जो है बने हुए हैं। सम्राट पृथ्वीराज भट्ट पृथ्वीराज भट्ट द्वारा बनाए गए जाने बनवाए जाने संबंधी एक शिलालेख जिसमें अग्रभाग पर अंकित है। एक अन्य शिलालेख जिसमें सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी को बड़सी दरवाजे का निर्माता कहा गया है। इसके अनुसार अलाउद्दीन खिलजी ने सन तेरह सौ तीन ईस्वी में इसका निर्माण करवाया था। तो ये पूछ सकते हैं तेरह सौ तीन में अलाउद्दीन खिलजी ने किसका निर्माण करवाया, बड़सी दरवाजे का निर्माण किसने करवाया था, एक शिलालेख के अनुसार ऐसा था। ठीक है, ओके, नेक्स्ट है दरगाह चार कुतुब। हांसी शहर के पश्चिम की तरफ स्थित यह प्राचीन स्मारक चार कुतुब की दरगाह के नाम से प्रसिद्ध है। जमालुद्दीन हासी, बुरहानुद्दीन, कुतुबुद्दीन मुनव्वर और रुकनुद्दीन, ये चार जो हैं कुतुब, आ, ये जो थे आ, महान सूफी संत हुए हैं चार, और इन्हें ही कुतुब का दर्जा हासिल था। तो याद रखिए कौन से थे वो चार कुतुबुद्दीन, जमालुद्दीन हासी ग्यारह सौ सतासी से बारह सौ इकसठ, फिर हुए बुरहानुद्दीन बारह सौ इकसठ से तेरह सौ, फिर तेरह सौ से तेरह सौ तीन कुतुबुद्दीन मुनव्वर और रुकनुद्दीन तेरह सौ पच्चीस से तेरह सौ सत्तानवे, ठीक है, इन्हें जो था कुतुब का दर्जा आ, मिला था। ऐसा कहा जाता है कि दरगाह उसी स्थान पर है जहां बाबा फरीद ध्यान और प्रार्थना किया करते थे। इस दरगाह के उत्तरी दिशा में एक गुंबद का निर्माण सुल्तान फिरोज शाह तुगलक ने करवाया था। मुगल बादशाह हुमायूं जब अपनी सल्तनत खो बैठा तो उसने दरगाह में आकर दुआ की थी। इसे यह भी गौरव प्राप्त है कि यहाँ एक ही परिवार के लगातार चार सूफी संतों की मजार एक ही छत के नीचे, इसलिए इसका नाम दरगाह चार कुतुब है। यह कहा जाता है कि यदि यहाँ पांचवा कुतुब बन जाता है तो यह मक्का के स्तर का पवित्र स्थान बन जाता। तो ये क्वेश्चन आ सकता है कि वो कौन सा कुत-, मतलब कौन सी जगह है जो पांचवा कुतुब बनना, कुतुब बन जाने के बाद मक्का के स्तर का पवित्र स्थान बन जाता, तो वो है दरगाह चार कुतुब जो कि हांसी में है, ठीक है। तो छोटे-छोटे क्वेश्चन है, पूछ सकते हैं। फिर बात आती है राखी गढ़ी की। राखी गढ़ी दो शब्दों का योग है, राखी एवं गढ़ी। राखी दृषद्वती का अन्य नाम है, ठीक है। अतः इस नदी के किनारे बसे हुए शहर के गढ़ को क्या कहा गया, राखी गढ़ी कहा गया। तो राखी जो था ये दृषद्वती नदी जो थी अन्य, इसका एक अन्य नाम था और ये इस नदी के किनारे पर स्थित था, जो जगह मिली थी तो उसी को राखी गढ़ी कहा गया। धोलावीरा कच्छ गुजरात के बाद राखी गढ़ी हड़प्पा सभ्यता के समय का एक विशाल स्थल है। यह दिल्ली के पश्चिम उत्तर में 130 किलोमीटर की दूरी पर विलुप्त सरस्वती दृषद्वती नदी के पास नारनौंद तहसील में स्थित है। कुल पांच विशाल थे थे और हाल ही में हुई खुदाई के दौरान हड़प्पा सभ्यता की योजनाबद्ध तरीके से निर्मित नगर व्यवस्था, रिहायशी घर जिसमें कमरे, रसोई, स्नान घर, ये सारी चीजें जो हैं अवशेष मिले हैं यहाँ से। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर राखी गढ़ी का पुरातात्विक महत्व देखते हुए इसे वर्ल्ड हेरिटेज में भी शामिल कर लिया गया है। तो पूछा जा सकता है कि वर्ल्ड हेरिटेज में किसे शामिल किया गया है पुरातात्विक महत्व देखते हुए, तो राखी गढ़ी को। ओके, लास्ट जो है वो है अग्रोहा थे। हिसार से 23 किलोमीटर की दूरी पर दिल्ली हिसार फाजिल्का राजमार्ग 9 पर स्थित प्राचीन स्थल विशाल थे पर की गई खुदाई से प्राप्त पुरातात्विक चिन्ह महत्व के चिन्ह अग्रोहा के गौरवमयी इतिहास की गाथा की पुष्टि करती है। यह स्थल चौथी, चौथी शताब्दी तक काफी फला फूला। इस स्थान पर ईंटों से निर्मित भवन के अवशेष कुणाल का कुषाण काल से गुप्त काल के इतिहास की जानकारी देते थे। के ऊपर बुद्ध स्तंभ परिसर की खोज एक बड़ी उपलब्धि है। तो यह अग्रोहा थे। ओके, नेक्स्ट है शिखर दुर्ग अग्रोहा। सन 1777 में महाराजा पटियाला के दीवान नानमूल द्वारा अग्रोजा, अग्रोहा थे पर नगर की रखवाली व सुरक्षा के लिए बनवाया गया शिखर दुर्ग। तो शिखर दुर्ग किसकी रखवाली के लिए? अग्रोहा थे की रखवाली के लिए बनवाया गया था। आ, किसने बनवाया? महाराज पटियाला के दीवान नानमूल ने बनवाया था 1777 में शिखर दुर्ग अग्रोहा को, ठीक है। तो ये थी सारी इंपॉर्टेंट चीजें इसमें। मेन जो इसमें इंपॉर्टेंट है एक तो ये जो इसके पर्यटक स्थल है ना, ये पूछे जा सकते हैं, ठीक है। तो इन्हें ध्यान से पढ़िए ना।
ओके, नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट, अ, राज्य की, अ, सॉरी, नेक्स्ट जिले के बारे में पढ़ेंगे और वो भी सब कुछ ऑफिशियल ही रखेंगे जो भी इन्होंने दिया है अपनी साइट पर। थैंक यू सो मच। अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को। Thank you.